उठ जाग मुसाफिर भोर भयो, अब रैन कहाँ जो सोबत हैं, जो सोबत हैं सो खोबत हैं, जो जागत हैं सो पावत हैं। बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से कहना ये है कि सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी ऑफ दो हज़ार उन्नीस जो आगे बढ़ाया गया था, जो जिसका एल पी ए नंबर चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस है, उसमें कल क्या है कि पटना हाई कोर्ट द्वारा एक मैसेज भेजा गया है, जिसमें इसको, इसे एल पी ए को द जॉइंट रजिस्टर जुडिशियल लवाजमा में भेज दिया गया है। और भेजने का इसमें आज सीरियल नंबर सैंतीस है और ये पंद्रह मई 2024 को इसका डेट है, अर्थात आज ही के दिन डेट है। तो इसमें बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से निवेदन ये करना है कि जो भी लोक शिक्षक जिनका साइन नहीं हो पाया है वकालतनामा पर, उनसे निवेदन है कि आप मुझसे कांटेक्ट करके जो बचे हुए हैं अविलंब क्या है कि वकालतनामा पर साइन कर दें। क्योंकि क्या है कि कोर्ट में मुझे अविलंब आपका जो भी नाम है उसको फाइल करना होगा। और आपसे निवेदन ये है कि चूँकि लवाजमा में ये चला गया है, अब क्या है आज इसका डेट है और मुझे क्या है कि सुनवाई के उपरांत हो सकता है मुझे उसमें जवाब फाइल करना होगा और जो भी नाम जिनका छूटा हुआ है उस नाम को वहाँ जोड़ना होगा। तो जिनका कम से कम वकालतनामा पर साइन नहीं हुआ है उनसे मेरा निवेदन है कि आप कांटेक्ट कर लें मेरे नंबर पर, या जैसे रंजीत जायसवाल जी हैं या राजेंद्र राम जी मुंगेर हैं, संगीता जी हैं, जितेंद्र जी सारण हैं, या अशोक कुमार सिंह गायघाट या अरविंद जी गायघाट है, उनसे कांटेक्ट कर लें। और अविलंब क्या है कि आके वकालतनामा पर आप साइन कर दें, क्योंकि अगर आपका नाम छूट जाता है तो मैं समझता हूँ ये अच्छी बात नहीं है। क्योंकि ये जो केस है इसमें मेरिट है, इसमें ज़मीन रजिस्ट्री का पेपर है और भी बहुत सा ऐसा सबूत है जो आपके बेगुनाही को साबित कर रहा है। और हो ना हो इसमें मुझे ऐसा लगता है कि एल पी ए में ही आपके साथ इंसाफ हो जाए और आपका जो भी जो खोया हुआ सामान है वो वापस हो जाए। तो ये पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को ये लवाजमा में ये चल ये आ गया है। आप देख देख सकते हैं कि एल पी ए चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस ये आगे बढ़ गया है और इसमें आज सीरियल नंबर सैंतीस है और पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस इसका डेट है। तो ये तो हो गई ये आपका केस, चूँकि ये लवाजमा में चला गया है और यानी कि अर्थात आपका केस आगे बढ़ गया। और दूसरा बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों के लिए और भी संदेश ये है कि कल ही एक आवेदन, एक कंप्लेन पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के समक्ष और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस महोदय के समक्ष कल ही भेज दिया गया है, जिसका जो मुख्य जो शीर्षक था वो इस प्रकार से है कि To the humble Chief Justice Supreme Court of India New Delhi subject may kindly be got file counter affidavit according to each and every para in LPA number चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस arising out C W J C number बहत्तर इक्यासी ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस by additional advocate general thirteen Patna high court. यानी मैं भारत के मुख्य न्यायाधीश के महोदय ये शिकायत कर रहा हूँ कि एलपीए जो अभी फाइल किया गया है चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, इसमें मेरा गुजारिश है कि एडिशनल एडवोकेट जनरल तेरह जो पटना हाई कोर्ट के यानी बिहार सरकार के जो वकील हैं, उनसे मेरा निवे, मैं, उनसे मेरा कहना है कि अभी तक केस में पैरा बाई जवाब नहीं फाइल किया गया है। अर्थात ज़मीन रजिस्ट्री जो लोक शिक्षक जहाँ पढ़ा रहे थे किया गया, वो पेपर सही है या गलत है, इस पर सरकार कुछ भी अभी तक टच नहीं किया है। उस और आरटीआई का रिपोर्ट है, प्रधानमंत्री का ऑफिस का रिपोर्ट है। तो मेरा ऐसा कहना है कि लोग जो ज़मीन रजिस्ट्री हुआ है उस पर सरकार कुछ तो बोले, ये पेपर झूठ है या ये पेपर सत्य है। आरटीआई का जो रिपोर्ट है उस पर कुछ तो बोले ये पेपर सही है या गलत है। तो ऐसा है कि और भी इसको इस प्रकार से मैंने इसमें पॉइंट डाला है। एलपीए नंबर चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस is pending before Patna High Court prior in C W J C बहत्तर इक्यासी ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस। The counter affidavit was not filed by respondent authority as per each and every para number of the writ. यानी केस जो था सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी उसमें पैरा बाई जवाब सरकार ने नहीं फाइल किया था। This case is belonging to about thirty thousand लोक शिक्षक whose post was abolished in two thousand six. और ये केस तीस हज़ार लोक शिक्षकों से संबंधित था जिसका पद 2006 में समाप्त कर दिया गया। And some of their them were reinstated in 2010 और उसमें से कुछ लोक शिक्षक 2010 में बहाल कर लिए गए। The fact is that, यानी सही बात ये है कि थर्टी थाउजेंड लोक शिक्षण केंद्र were promoted in primary school and the post of Lok Shikshak has been abolished by government of Bihar. और पंद्रह हज़ार नए प्राथमिक विद्यालय खोले गए और उसके जगह पर क्या है कि नया शिक्षक बहाल किया गया और लोक शिक्षक का पोस्ट जो था समाप्त कर दिया गया। तो ये therefore may kindly may may prayer is only that may kindly be file counter counter in this case as per rule. जो नियम कहता है यानी पैरावाइज उसका एलपीए में जवाब फाइल किया जाए, तो ये भेज दिया गया है। सत्तार भाई को दे दिया गया था, सत्तार भाई बाई रजिस्ट्री इसको पोस्ट कर दिए हैं। और दूसरा आज क्या है कि इसमें फिर चीफ जस्टिस महोदय सुप्रीम कोर्ट के समक्ष क्या है कि हो सकता है आरटीआई फ़ाइल करके भेज देना है। चूँकि बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों को आप जान लीजिए, कोई भी केस सबूत के आधार पर जीता जाता है और लोक शिक्षक इस बात को साबित करने के लिए सक्षम है कि लोक शिक्षण केंद्र को ही विद्यालय बनाया गया। तो जब लोक शिक्षण केंद्र को विद्यालय बना दिया गया तो फिर लोक शिक्षक को उसमें बहाल क्यों नहीं किया गया? तो यही अपना मांग है। तो अभी चूँकि बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से ये कहना है कि एल पी ए नंबर चार सौ बत्तीस अब्लिक दो हज़ार चौबीस आज इसका यानी पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस को लवाजमा में ये इसका आज सुनवाई होने जा रहा है। इसका सीरियल नंबर सैंतीस है और इसमें क्या है कि जो कुछ ऑब्जेक्शन है उसको दूर करने के लिए उसमें ऐसा कहा जाएगा। तो जिन जिन विद्वान लोक शिक्षकों का नाम छूटा हुआ है उनसे कहना है कि देखिए ये लवाजमा में चला गया। अब क्या है कि अगर आप आकर सही समय पर अगर साइन नहीं कर रहे हैं तो फिर आपका नाम हो सकता है कि छूट जाए। तो आपसे निवेदन ये है कि आप जो भी हमारे साथ लोक शिक्षक हैं, जैसे रंजीत भाई हैं, अमरिंदर भैया हैं, संजीव पूर्वे जी हैं या राजेंद्र राम जी हैं मुंगेर, उसके अलावा संगीता जी पटना हैं, उसके अलावा अरविंद जी मुजफ्फरपुर हैं, जितेंद्र जी सारण हैं, तो इन लोगों से कांटेक्ट करके और आप आके अविलंब साइन कर दें। ऐसा ना हो कि आप कहने का मतलब कहीं ना फिर देर हो जाए। तो बिहार के विद्वान लोग से यही कहना है कि आपको जो इस चैनल के माध्यम से मुझे सूचना देना है कि आपका एलपीए नंबर तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और इसमें अब टालने का कहीं से कोई गुंजाइश नहीं है। बहुत जल्दी एलपीए का हो सकता है सुनवाई हो जाए। मुझे लगता है चार से छः महीना में ये आपका निश्चित ही सुनवाई हो जाएगा। तो अभी जो जिस बात पर मैं फोकस कर रहा हूँ कि सबसे पहले सरकार इसमें जवाब फाइल करे और बिहार के विद्वान लोक शिक्षक जो 100 कम से कम 106 में जिनका नाम है उनसे स्पेशल निवेदन है जो अभी तक पटना हाई कोर्ट आके वकालतनामा पर साइन नहीं किए हैं और जिनका बाकी है साइन करना, उनसे निवेदन है कि आके आप साइन कर दें। और दूसरा, बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से ये कहना है, जो बिहार के विद्वान लोक शिक्षक जो आप वादा करके गए हैं सहयोग राशि के लिए, कृपया आप वो भी राशि भेज दें। क्योंकि क्या है कि पटना हाई कोर्ट में अभी बहुत प्रकार का चैलेंज है और आप देख ही रहे हैं कि 1 अप्रैल 2024 को आदेश आया, फिर 26 अप्रैल को केस फाइल कर दिया गया और ये पंद्रह पंद्रह मई दो हज़ार चौबीस को ये लवाजमा में भी आ गया। आप केस का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि हो न हो ये पटना हाई कोर्ट अगर डबल बेंच अगर आपका एलपीए में आदेश आ जाए, अगर सरकार अगर सबूत अगर किसी प्रकार से फाइल कर दे कि नहीं लोक शिक्षक जो ज़मीन रजिस्ट्री है वो पेपर सत्य है, आरटीआई सत्य है, तो हो न हो यही आपका निर्णय हो जाए और आपको खुशखबरी मिल जाए। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से ये कहना है कि कहने वाले ने कहा था कि शाखों से टूट जाएं वो पत्ते नहीं हैं हम, कह दें इन हवाओं से औकात में रहें। बिहार के ऐसे लोक शिक्षक जो पटना हाई कोर्ट में आपको लेकर आए और आपको पिटिशनर बना दिए और नेट पर नाम दिखा दिए जो हाउ देखिए आपका नेट पर नाम चढ़ गया। ये केस इसलिए नहीं लड़ा जा रहा है, ये केस इसलिए लड़ा जा रहा है कि इसमें सरकार जवाब फाइल करे और सबूत के आधार पर कोर्ट में केस जीता जाता है। अगर सबूत आपके फेवर में है तो फिर डरने की क्या बात है, घबराने की क्या बात है। तो ये जो केस है, बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से कहना है कि सबसे पहले एलपीए जिसमें 106 नाम है उसको किसी तरह पटना हाई कोर्ट में मुझे सेटल करने दीजिए। अगर ये पटना हाई कोर्ट में अच्छी तरह ये फाइल हो जाता है, इसके बाद बिहार के जो भी विद्वान लोक शिक्षक बच जाते हैं मैं उनको कांटेक्ट करूंगा और कांटेक्ट करने के बाद मैं चाहूँगा कि एक समूह के रूप में आपका कम से कम 2000, 4000, 5000, 10,000 लोक शिक्षकों को एक समूह में जोड़ते हुए आगे बढ़ने का मैं कोशिश करूंगा। तो अभी जिनका 106 में नाम है उन्हीं से निवेदन है, जो भी अगर साइन नहीं किए हैं आकर पटना हाई कोर्ट में, उनसे निवेदन है कि आके समुचित आप सहयोग राशि दे दें और आके साइन कर लें। चूँकि क्या है कि अ, मुझे ऐसा लगता है कि तकरीबन 70 के अंदर जो लोक लोक शिक्षक 106 में है वो तकरीबन 70 के अंदर तक मुझे ऐसा लगता है वो एक्टिव हो चुके हैं। अब जो भी शेष बचे हुए हैं आपका ही नाम बाकी है। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से ये, ये जो संदेश कहना है कि देखिए आपका जो भी मामला है chief justice supreme court of India के पास भेज दिया गया है कि आपके केस में कम से कम सरकार समुचित जवाब तो फाइल करे, हमारा जो पैरा है उस पैरा को कम से कम टच तो करे, एवरी पैरा को टच करे। तो ऐसा कहा जाता है कि भगवान के घर देर होता है अंधेर नहीं होता है। बिहार के विद्वान लोक शिक्षक मैं आपसे यही निवेदन कर रहा हूं जिनका 106 में नाम है कि देखिए बड़ी मुश्किल से आपका ये अवसर आया है। बिहार के सभी विद्वान लोक शिक्षक इस प्रतीक्षा में थे कि कब लोक शिक्षा होगा, कुछ अच्छा समाचार आए। और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो केस है एलपीए है, जो सरकार पिछले केस में जो पैरा बाय जवाब नहीं फाइल की थी, ये आपके लिए लोक शिक्षकों के लिए एक अच्छा अवसर है। क्योंकि इसमें अगर सरकार अगर पैरा वाइज जवाब फाइल कर देती है, सरकार के वकील कर देते हैं, तो आप आ, का सुनवाई जो है और आप बेगुनाह हैं ये साबित हो जाएगा। और बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से ये कहना है कि जब मैं लोक शिक्षक था तो ज़मीन मैंने रजिस्ट्री करवाया था। एक सज्जन वार्ड नंबर चौदह में थे, मैं एक टुनटुन सा नाम के थे, उनसे ज़मीन रजिस्ट्री कर रजिस्ट्री करवाया था, मैंने खुद नहीं किया था। तो इस बार जो चूँकि जो भी लोक शिक्षकों का केस है ये ट्रैक से हटके है। इससे पहले जो भी बिहार के लोक शिक्षक गए पटना हाई कोर्ट में, उन्होंने एज में छूट मांगा, शिक्षा मित्र से तुलना किया। लेकिन इस बार मेरा ऐसा कहना है कि लोक शिक्षक केंद्र को ही विद्यालय बनाया गया। तो जब हमारे केंद्र को आपने विद्यालय बना दिया तो फिर हमको आपने क्यों छोड़ दिया? जब आप नियमावली बनाए, चार के दो में आप लिखते हैं कि बेटे शिक्षा मित्र को भी दिया जाएगा, लोक शिक्षक को भी, अनौपचारिक अनुदेशक को भी, तो फिर बीस के तीन में आप कह रहे हैं कि शिक्षा मित्र पंचायत शिक्षक समझे जाएंगे, तो ये हमारे साथ भेदभाव नहीं तो क्या है। तो कहा जाता है कि दुखिया के कुछ ना करिए, दुखिया देगा रोया, दुखिया के जो मुखिया सुनी है जड़ से दी है धोए। तो इस बार क्या है कि बड़ी कड़ा कड़ा निर्णय लेते हुए आगे बढ़ा जा रहा है और केस एलपीए नंबर, इसका केस का एलपीए नंबर भी आ गया है। तो आज देखिए लवाजमा में डेट है, क्या होता है मैं फिर आपको बताऊंगा। लेकिन बिहार के लोक शिक्षकों से ये कहना है कि आप अविलंब कांटेक्ट करके आप मेरे नंबर पर, जैसे परमेश्वर जी कल आए या उनसे भी आप कांटेक्ट कर लें, आप अविलंब आके इसमें जो भी है आप साइन कर दीजिए, जुड़ जाइए। कहीं अगर आप छूटते हैं तो कल आप कहेंगे जो मेराज जी मेरा नाम आप छोड़ दिए। तो 106 में जो भी विद्वान लोक शिक्षक हैं उनसे <clears throat> निवेदन है कि आप अविलंब, चूँकि लवाजमा में आज आपका मैटर चला गया, अब क्या है कि मुझे मजबूरी में जो भी नाम है सौंप देना पड़ेगा। तो यही मेरा आपसे निवेदन है कि आप आ जाएं और आने के बाद आप अपना जो भी जहाँ भी साइन करना है आके साइन कर दें। उसके अलावा क्या करें, जो आपका जो भी सहयोग राशि मुनासिब है आप सहयोग राशि से मदद कर दें। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से यही कह रहा हूँ कि मैं कह रहा हूँ कम समझिएगा ज़्यादा, चूँकि इस केस में एलपीए में मेरा जहाँ तक कैपेसिटी है, क्षमता है, मैं उस क्षमता का प्रयोग कर रहा हूँ। और देखिए आपका जो लेटर था एक पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास भी भेज दिया हूँ, एक सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास भी भेज दिया हूँ। और यही मेरा एक सिंपल सा कहना है कि कम से कम पैरा बाई जवाब तो फाइल कर दिया जाए, और कोर्ट में जो केस जीता जाता है सबूत के आधार पर जीता जाता है। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षक, मेरा आपसे यही कहना है कि अभी जिनका 106 में नाम है वो जाग जाइए, और जागने के बाद आप जो भी हैं अविलंब आप पटना हाई कोर्ट आ जाइए, कॉल करके आ जाइए। और अगर मुझसे बात नहीं हो पाती है तो जो भी हमारे साथ सक्रिय लोक शिक्षक हैं उनसे कांटेक्ट करके आप आ जाएं, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि सतर्कता हटी दुर्घटना घटी। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षकों से यही कहना है कि इस बार चूँकि क्या है जो अब नीचे का सी डब्ल्यू जे सी स्तर से गुजर जाया गया है, अब चूँकि एल पी ए वाली बात है और अब चूँकि लोक शिक्षक चुकेगा नहीं, जो बिहार के विद्वान लोक शिक्षक जो ऐसा कहें जो लोक शिक्षक को पिटिशनर पटना हाई कोर्ट ने बना के और उनको दिखा रहे थे कि देखिए मेरा, देखिए आपका एल पी, देखिए केस में नाम आ गया, इस बार वो कार्य नहीं हो रहा है। अगर वो कार्य करना होता तो बिहार के बहुत से विद्वान लोक शिक्षक कॉल करते हैं कि मेरा नाम जोड़िए, लेकिन क्या है कि मेरा मकसद ये है कि एक गेट तो कम से कम तोड़ दिया जाए। अगर एक गेट अगर टूट जाता है तो ऑटोमेटिक पीछे से सभी लोक शिक्षक इन कर जाएंगे। तो जो लोक शिक्षक इस, इस यानी कि इस भावना को मन में रखे हुए हैं उनसे निवेदन है कि ये जो एल पी ए चार सौ बत्तीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस है, ये एक गेट तोड़ने का कार्य करने जा रही है।
और इसमें मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि जो भी आपका हक अधिकार है, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से लेकर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस महोदय के पास ये भेजा जा रहा है। इससे पहले पटना हाई कोर्ट में एक जज थे, उन पर कंप्लेन किया था तो उनका ट्रांसफ़र भी हो गया। तो यही कहना है कि भगवान के घर देर होता है, अंधेर नहीं, कंकर भी घड़ा भर देता है। तो देखिए आपका जो भी मामला है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के पास भेज दिया गया है कि कम से कम एलपीए में पैरा बाई जवाब तो फाइल कर दिया जाए। और आज आपका मामला भी एलपीए में, लवाजिमा में चला गया एलपीए। तो बिहार के विद्वान लोक शिक्षक को ऐसा कहना है कि 106 में जो भी छूटे हुए हैं अविलंब आके आप कांटेक्ट करके जो भी है साइन कर दें, यही आपसे मेरा निवेदन है। ये आप देख रहे हैं चूँकि अभी अर्ली मॉर्निंग है और आज मैं मैं दो बजे रात में जाकर, चूँकि ये मोहिउद्दीन नगर स्टेशन है, यहाँ से तकरीबन मेरा घर करीब दस किलोमीटर दूर है, तो मैं किसी तरह मॉर्निंग में चल के किसी तरह मैं आया हूँ अभी स्टेशन पर, चूँकि ट्रेन है लग, लगभग छः बजे और इसको पकड़ के पटना हाई कोर्ट में जाना है और लवाजिमा में जो डेट है उसको किसी तरह अटेंड करना है। चूँकि ये ये कार्य बहुत जिम्मेवारी भरा है और जिम्मेवारी को निभाना ही समझिए बहुत बड़ी बात है। तो आपका जो भी लवाजिमा में होगा आ, मैं आपसे निवेदन करूंगा, चूँकि इसमें नाम मांगा जा रहा है तो जिनका भी नाम अगर मैं फाइनल रिपोर्ट अगर सबमिट कर देता हूं तो जिनका भी नाम छूट जाता है तो फिर उनका फिर जुड़ नहीं पाएगा। तो विद्वान लोक शिक्षकों से यही कहना है कि आप अविलंब कांटेक्ट कर लीजिए जिनका 106 में नाम है, और कांटेक्ट करके आके साइन कर लीजिए। विशेष रूप से परमेश्वर भाई सहरसा है, उनसे समझ लीजिए, या और भी रंजीत भाई, संगीता जी, उसके बाद राजेंद्र राम जी, जो, जो भी सक्रिय हैं, अरविंद जी, उनसे कांटेक्ट करके आप अविलंब आ जाएं। ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।